हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत आपका हमारी चैनल बर्मा सेल्फ मैक में आज की वीडियो में हम सीखेंगे मारूती अल्टियेंटर की रेक्टिफायर प्लेट को कैसे चेक करें तो चलिए वीडियो को सुरू कर लेते हैं और यह है बेटरी का प्लस वायर और यह है बेटरी का माइनस वायर और यह हमारे पास हाई एक टेस्टिंग लेंप तो हम क्या करेंगे एक टेस्टिंग लेंप का वायर और एक बेटरी का माइनस वायर इन दोनों वायर को हम आपस में जोड़ देंगे और उसके बाद हमारे पास बसता है एक टेस्टिंग लेम का वायर और एक बेटरी का पोजिटिव बायर तो अब हम इस प्लेट को चेक करेंगे तो चेक करने से पहले हम आपको बता देते हैं कुछ प्लेट के बारे में तो दोस्तों इस प्लेट में छे रेक्टिफायर होते हैं और तीन डायोड होते हैं और दोस्तों इसमें तीन पार्ट होते हैं इसमें तीन प्लेट हैं एक नीचे और बीच में और एक ये डायोड प्लेट की ये जो पत्ती सी लगी है ये ये तीन पार्ट में होती है तो दोस् सक्षिप होती है जिससे हमारा क्लेंट निकलता है और जो उपर पत्ती लगी होती है जिसमें । वाली पत्त इह होती तो दोस्तों यह है बेटरी का प्लस बायर अब हम इसे लगाते हैं नीचे वाली प्लेट में और जो टेस्टिंग लेंप का जो बायर है उसे हम लगाएंगे जहां पर हमारे स्टार्टर के बायर लगते हैं तो इसे हम जब लगाएंगे तो दोस्तों हमारा बल्प चलेगा तो यह हमारा बल्प चल लाहा है तो दोस्तों अब हम क्या करेंगे इन दोनों वायर को आपस में पलट लेंगे तो जहां पर हमारा प्लस वायर लगा था वहां पर हम माइनस वायर को लगा देंगे तो दोस्तों यह अब हम फिर बैसे ही जहां पर स्टार्टर के वायर लगते वहां पर चेक करेंगे तो यह बल्फ हमारा नहीं जल लाए तो इसका मतलब यह है कि हमारी नीचे की प्लेट नीचे के रेक्टिफायर जो है वो सही है अब हम बीच वाली प्लेट बीच वाले रेक्टिफायर को चेक करते हैं तो अब हम टेस्टिंग लेंब के वायर को लगा देंगे बीच वाली प्लेट पे और प्लस वायर से हम चेक करेंगे यह दोस्तों हमारा बल्प जल लाए और अब हम इनको फिर पलड लेंगे पर जहां पर इस टार्ड वाउय लगते हूं आप लगाएंगे टेस्टिंग लेम के वायर को तो यह दोस्तों नहीं जला आये तो देखेंगे दोस्तूं यह नहीं जला आए तो यह हमारी बीच की प्लेड़ है और रभम जो डाइवोट कि हमारी पति तो यह नहीं चलना चाहिए तो दोस्तों मैं लगा रहा हूं दे कि ही यह नहीं जन लहीं है तो यह हमारी rectifier Plate बिल्कुल ही स़ई है तो अब आप लोग सीख गया होंगे इस तरीके से मैंने बताया है उस तरीके से आप भी इसे चेक कर सकते हैं तो दोस्तों यह प्लेट तो हमारी चेक हो गई और हमारे पास एक पुरानी प्लेट है जिसे हम चेक करते हैं तो दोस्तों यह है हमारे पास एक पुरानी प्लेट तो देखिए इसे वैसे ही चेक करेंगे और आपको दिखाएंगे कि यह सही है या खराब है तो दोस्तों देखिए मैंने एक सिरा इसका डाइबोर्ट पती के वायर में लगा लिया है और एक सिरे को हम स्टार्टर के वायर आप लगा लिया हमने चेक किया एक तरफ से बलब हमारा जल लाए और दूसरी तरफ से हमारा बलब नहीं जलना चाहिए तो आप देखते हैं कि जलता है या नहीं जलता है तो यह दोनों तरफ से हमारा बलब जला रहा है मतलब कि यह हमारी प्लेट खराब है देखिए दोस् और जब नीचे वाली प्लेट को मैंने चेक किया है तो नहीं जला है और एक तरफ से जला एक तरफ से नहीं जला तो हमारी रेक्टिफायर प्लेट जो है रेक्टिफायर इसके सही है लेकिन जो डाइवोड है वो सही नहीं बीच वाली प्लेट को भी हम चेक कर लेते हैं लेकिए दोस्तों एक तरफ से नहीं जला है और हमने प्लट के लगाया है और यह इधर से जला है तो दोस्तों हमारे रेक्टिफायर तो इसमें सही है लेकिन डाइवोड जो है वह खराब हो चुके एक बार और दिखा देते हैं देखिए दोस्तों यह दोनों तरफ से जला है तो हमारे डायोड खराब है तो यह प्लेट हमारी खराब है आशा करते हैं दोस्तों जो भी जयनकारी मैंने आपको दी है वह आपके समझ में आ गई होगी वीडियो के अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइकन को दमाएं ताकि जो भी वीडियो में अपलोड करूं उसका नोडिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तो आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में किसी ने टॉपिक के साथ नमस्कार दोस्तों